हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC में। हम आपको पढ़ा रहे थे डी फार्मेसी सेकेंड ईयर का बहुत important subject community pharmacy and management. जी हाँ, कम्युनिटी फार्मेसी एंड मैनेजमेंट में आपका चैप्टर नंबर एट चल रहा था और चैप्टर नंबर एट को हमने बोला था टोटल तीन पार्ट में खत्म करेंगे। तो ये वाला पार्ट नंबर थ्री यानी कि लास्ट पार्ट होगा चैप्टर नंबर एट का। चैप्टर नंबर एट के पार्ट नंबर वन में हमने ओवर द काउंटर ड्रग और ओटीसी मेडिकेशन से रिलेटेड सारी चीजें देख ली थी। पार्ट नंबर टू में हमने सेल्फ मेडिकेशन के बारे में, रोल ऑफ फार्मासिस्ट क्या होता है सेल्फ मेडिकेशन के बारे में, और जो माइनर एलिमेंट सिम्टम होते हैं उसके रिगार्डिंग क्या रिस्पॉन्ड करता है, क्या एडवाइस देता है फार्मासिस्ट पेशेंट को, जैसे पेन मैनेजमेंट और cold, cough, diarrhoea, constipation, fever तक इतना करा दिया था। आज वाले पार्ट में यानी कि पार्ट नंबर थ्री में हम वही कि भैया एडवाइस क्या देना है, कैसे केयर करनी है, किस किस कंडीशन में जो माइनर एलिमेंट जैसे सोर थ्रॉट की कंडीशन हो गई, स्किन डिसऑर्डर में एक्ने वगैरह एक्जिमा वगैरह हो गया, उसमें क्या एडवाइस, क्या क्या आपको सावधानियां बरतनी है, क्या सेल्फ मेडिकेशन के लिए सलाह देना है, ओरल हेल्थ में जैसे माउथ अल्सर हो गया, डेंटल पेन हो गया, गम स्वेलिंग हो गया, इन सब डिजीज से रिलेटेड क्या क्या आपको एडवाइस, क्या क्या आपका रिस्पॉन्ड करता है फार्मासिस्ट, उसी के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले कि part number one, part number two देख लेना। पार्ट नंबर थ्री के पूरे वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहना ताकि यहाँ पे कोई भी टॉपिक या इंफॉर्मेशन मिस ना होने पाए। चलिए देख लेते हैं सोर थ्रॉट। जी हाँ, सोर थ्रॉट वाली कंडीशन क्या होती है, गले में रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम है, यानी कि पेन या इरिटेशन होता है थ्रॉट में, जो कि विद या without swelling accompanies infection such as cold और फ्लू। जी हाँ, जब आपको कोल्ड होता है, फ्लू होता है, कोई बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन होता है, उस कंडीशन में क्या होता है, आपके थ्रॉट में क्या होता है, पेन होता है, इरिटेशन होता है। चाहे आप कोई स्वॉलो कर रहे हो, चाहे कोई चीज स्वॉलो नहीं कर रहे हो, फिर भी ये आपका सोर थ्रॉट की समस्या देखने को आपको मिल जाती है। कारण की बात कर लें तो बहुत ज्यादा आप बोल दिए, बहुत ज्यादा चिल्ला देते हो, उसके कारण से हो सकता है, या आप खा गर्म खाना वगैरह खाते हो तो उससे जल जाता है गला वगैरह, उससे होता है, या बहुत ज़्यादा ड्राई माउथ है, पानी वगैरह कम पीते हो उससे भी हो सकता है, या फिर आपका माउथ ओपन करके स्लीप कर सकते करोगे तब उस कंडीशन में सोर थ्रॉट होता है, या फिर अलग अलग चाहे वायरस वाला कोल्ड फ्लू हुआ, टॉन्सिलाइटिस हुआ, स्मोकिंग के कारण, पोल्यूशन के कारण, एलर्जी कोई पेट से हो गया, कोई पॉलन, कोई ऐसा मोल्ड वगैरह से एलर्जी हो जाता है, उस कंडीशन में भी सोर थ्रॉट होता है। अब ये सोर थ्रॉट में गले में पूरा इन्फेक्शन हो गया, तो सोर थ्रॉट में क्या सिम्टम आएगा और क्या आपको दवा लेनी है, क्या दवा देनी है, और नॉन फार्माकोलॉजिक क्या क्या एडवाइस देना है उसके बारे में इस टेबल में पढ़ लेंगे। अगर आएगा तो ऐसे आपको लिख देना है। देखो सोर थ्रॉट में बताया गया पेन इरिटेशन हो रहा है गले में, स्वॉलोइंग वगैरह को यानी कि निगलने वगैरह में डिफिकल्टी हो रही है। साथ ही साथ अगर बात करते हैं कि स्वेलिंग हो जाती है, फेस और गर्दन के पास स्वेलिंग हो जाती है, और कभी-कभी एक सौ एक डिग्री फारेनहाइट से ज़्यादा बुखार भी आ जाता है। सम टाइम भैया सलाइवा में ब्लड वगैरह भी आ जाता है, खांसते हो कफ वगैरह करते हो तो उसमें ब्लड वगैरह भी आ जाता है, म्यूकस वगैरह में दिक्कत होती है और काफ़ी लंबे समय तक ये दो हफ्ते तक ये चीज़ें देखने को मिलती है। तो वहाँ पे दवा की बात कर लें तो दवा क्या दी जाती है, पैरासीटामोल दिया जाता है, इबुप्रोफेन दिया जाता है, कुछ लोजेंजेस वगैरह चूसने के लिए दिए जाते हैं, एनेस्थेटिक हो गया, एंटीसेप्टिक हो गया, ये सारी दवाइयाँ सोर थ्रोट में दी जाती हैं। अगर हम बात करते हैं नॉन फार्माकोलॉजी, खान पान या क्या परहेज में ध्यान देना है, तो सबसे पहली बात पेशेंट को आपको गार्गल, गर्म पानी या कह सकते हो नमक पानी के साथ गरारा करने को बोला जाता है जब आपको गले में दिक्कत हो, या फिर बीच बीच में थोड़ा थोड़ा पानी पीते रहिए। अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग को अवॉइड कीजिए, बहुत ठंडा या बहुत जो सॉफ्ट फूड है उसको यहाँ पे नहीं खाना है, आराम करना है। हनी लेमन हॉट सॉस और टी ये सब यूजफुल हो सकते हैं, हर्बल टी वगैरह, तो उसको लेना है। हाइजीन वगैरह को मेंटेन करना है, अपने हाथों को बार बार धुलना है अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर से, साथ ही साथ पर्सनल आइटम को शेयर नहीं करना है जिससे इन्फेक्शन फैल सके। तो ये तो चीज़ें हो गई आपके सोर थ्रोट में, ये चीज़ें आप बता सकते हो, मरीज को एडवाइस दे सकते हो। फिर अगर बात करते हैं अगला क्या है, स्किन डिसऑर्डर। अब अगला क्या है, स्किन डिसऑर्डर। अब स्किन पे अलग अलग डिसऑर्डर हो सकते हैं, एक्ने हो सकता है, एक्जिमा हो सकता है, सोरियासिस हो सकता है। तो उसमें कैसे एडवाइस दोगे, कैसे सेल्फ मेडिकेशन के लिए आपको यहाँ पे सावधानियां बरतनी है। तो मोस्ट कॉमन स्किन डिसऑर्डर क्या होता है, टीनेजर को होता है जो किशोर अवस्था में होते हैं, लेकिन आजकल भैया बहुत ज्यादा एडल्ट हुआ, थोड़े से बुजुर्ग हो जाते, उनको भी, बच्चों को भी हो रहा है, है ना। तो इसमें क्या होता है, एक्ने वगैरह की बात कर ले तो जो पिंपल होते हैं, दाने होते हैं ना, क्यों, जो हेयर फॉलिकल होता है और जो सीबेसियस ग्लैंड होता है उसके ब्लॉकेज से हो गया। सम टाइम कभी कभी हार्मोनल चेंजेस हो गया, जब जवान होते हो तो उस समय भी आपको बहुत ज़्यादा एक्ने पिंपल देखने को मिलता है। तो सिम्टम में क्या हुआ, पिंपल हो जाता है, ब्लैक हेड हो जाता है, सिस्ट हो जाता है, कभी कभी नोड्यूल्स हो जाता है जो कि स्किन को डार्कर बना सकता है, स्किन पे पस वगैरह आ सकता है, दाने आ सकते हैं। तो इसका वही है, एंटी इन्फ्लामेटरी क्रीम वगैरह हो गई, दवा हो गई, विटामिन ए हो गया, उससे डेरिवेटिव जो एंटीबायोटिक है, एंटीसेप्टिक है, टॉपिकल, ये सारी चीज़ें भी आपको फार्माकोलॉजिक यहाँ पे देखने को मिल जाती है। अगर नॉन फार्माकोलॉजी की बात कर लें तो जो भी अफेक्टेड एरिया है उसको जेंटली क्लीन करना है, क्लीन कर, क्लीन करना है दिन में दो बार। स्क्रबिंग अवॉइड करना होगा यहाँ पे। साथ ही साथ पेशेंट को हमेशा आस्क कीजिए यहाँ पे जो ऐसे फूड है जो कि आपके एक्ने को वर्सन कर सकते हैं, यानी बहुत ज़्यादा ऑयली फूड, बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो फास्ट फूड या ऐसी चीज़ें जो कि पिंपल वगैरह को बढ़ावा दे सकती हैं, उसको आपको खाने पीने से रुकना होगा, तभी जाके एक्ने दूर होगा। एक्ने में और क्या होता है कि भैया होता है यहाँ पे देखो क्या है, मोस्ट ऑफ टाइम जो फेशियल स्किन है वो अफेक्ट हो जाती है। सम टाइम क्या होता है, स्किन और बैक चेस्ट भी अफेक्ट हो जाता है। सिम्टम हमारा क्या होता है, यहाँ पे अनइन्फ्लेम्ड ब्लैक हेड होता है, उसमें पस वगैरह भी फील हो जाता है, देखो पस वगैरह भी भर जाता है और यहाँ पे लार्ज थोड़ा रेड टाइप हो जाता है, तो पिंपल के अलग अलग प्रकार फोड़े फुंसी टाइप कह सकते हो जाता है। तो यहाँ पे बेंजोइल परऑक्साइड या सैलिसिलिक एसिड का एंटीबैक्टीरियल सोप रिकमेंड किया जाता है, अडाप्टीन यूज किया जाता है, जो टॉपिकल क्रीम होती है ओटीसी वो भी सप्लाई किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको फार्माकोलॉजी की बात आ जाती है। फिर अगर हम बात करते हैं कि इसके नॉन फार्माकोलॉजी की, तो जेंटल सोप है, जो जेंटल सोप बहुत ज़्यादा हार्ड सोप नहीं यूज करना है। फिर जो पेशेंट को उनके स्किन हाइजीन के रिलेटेड काउंसलिंग करनी है कि आप स्किन का ध्यान रखिए, धूल वगैरह धुएं वगैरह से आ रही हैं या आ रहे हैं तो उस दौरान स्किन को अच्छे से नॉर्मल पानी से धुलिए, बहुत ज़्यादा रब ना कीजिए, बहुत ज़्यादा रगड़िए मत या दाने वगैरह को फोड़िए मत, ये सारी चीज़ें तो आपको बतानी पड़ेगी ना। ये तो स्किन कंडीशन में क्या हो गया, एक्ने की बात हो गई। एक्ने के बाद अब आता है एक एक्जिमा। एक्जिमा क्या होता है भैया? एक्जिमा भी रैशेस वगैरह हो जाता है, रेड रेड चकत्ते हो जाते हैं। फिर सनबर्न की बात कर लेंगे। चलो एक्जिमा में क्या होता है कि इची रैश होता है जो कि टिपिकली आपके आर्म वगैरह पे हो जाता है, नीच के बिहाइंड हो जाता है। यूजुअली आपके चाइल्डहुड में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है और कभी-कभी क्या होता है जेनेटिक भी हो जाता है ये। तो यहाँ पे क्या होता है, कुछ ऐसे टाइप होता है ना, skin rashes, dryness, flakiness, bumps, fissure, peeling, redness of skin, ये सारी समस्या देखने को मिलती है। दवाई की बात कर ले फार्माकोलॉजिकल में जो टॉपिकल एंटीसेप्टिक होता है, एंटीहिस्टामिनिक यानी एंटी एलर्जिक ड्रग होती है उसको दे सकते हो, स्टेरॉइडल ड्रग दे सकते हो। साथ ही साथ फार्मासिस्ट को यहाँ पे बैरियर जो क्रीम होती है, जो सनस्क्रीन या ऐसी क्रीम, मॉइस्चराइजर या फिर जो कोल तार एक्सट्रैक्ट होते हैं, ये सब भी आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, देना ही देना पड़ेगा। ओरल एंटीहिस्टामिन्स होते हैं, वो सारी चीज़ें भी यहाँ सजेस्ट की जाती हैं। नॉन फार्माकोलॉजी की बात कर ले तो यहाँ पे क्या होता है, Hydration of skin using barrier cream, जैसे मॉइस्चराइजर हुआ, वो सब आपको यहाँ पे रिकमेंड करना पड़ेगा। मॉइस्चराइजर को पहले आप अफेक्टेड एरिया पे आपको अप्लाई करना है, फिर उसके बाद हाइड्रोकार्टिसोन का जो क्रीम है उसको भी अप्लाई करना है, जिससे आपका रेडनेस वगैरह ना हो, है ना, या फिर जो आपका कह सकते हो बहुत ज़्यादा स्वेलिंग है वो सारी चीज़ें खत्म हो। माइल्ड शैम्पू हुआ, है ना, तो या फिर कह सकते हो बहुत ज़्यादा गर्म बात आपको अवॉइड करना पड़ेगा, उसको स्क्रैच मतलब खुजलाना नहीं है बार बार, तो तभी जाके जो आपका एक्जिमा है वो चीज़ें ठीक हो सकती हैं, ठीक है। एक्जिमा में ये हो गया। फिर उसके बाद अगर बात करते हैं और क्या आप फार्माकोलॉजिकल में, जैसे जो इमोलिएंट है, जो एलोवेरा जेल वगैरह है, सूदिंग एजेंट है, जो ह्यूमेक्टेंट है, ग्लिसरीन है, पेट्रोलियम जेली है, हाइड्रोनिक एसिड है, ये सारी चीज़ें भी ड्राई और क्रैक स्किन को रिन्यू करती है और अच्छा से यहाँ पे क्या करती है, मॉइस्चराइज करती हैं, है ना। अगर बहुत ज़्यादा दिक्कत है, बहुत ज़्यादा आपको परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, तो आप हमेशा अपने स्किन के डॉक्टर या कह सकते हो डॉक्टर से सलाह ज़रूर लेना है। तो ये चीज़ें आपको एक्जिमा में देखनी है। अब जैसे किसी को सनबर्न हो गया, धूप वगैरह से क्या होता है, बहुत ज़्यादा चेहरा लाल हो जाता है, सनबर्न की समस्या होती है, तो वहाँ पे क्या होता है, बहुत ज़्यादा आपने सनलाइट में एक्सपोजर कर लिया, स्किन जल जाती है, बर्न हो जाती है, डैमेज हो जाता है, आउटर लेयर जो स्किन का है वो यूवी रेडिएशन के कारण डैमेज हो गया, जिससे क्या होता है बार बार आप रिपीटेड एक्सपोजर करते हो तो कभी-कभी रिंकल्स भी हो जाते हैं, डार्क स्पॉट आ जाता है, स्किन का कैंसर का भी खतरा रहता है। जी हाँ, यूवी में बहुत ज़्यादा आप क्या किए धूप में अगर आप बहुत ज़्यादा निकल रहे हो तो स्किन पे क्या होगा, आपके लाल लाल हो जाएगा, स्किन पे आपको कैंसर की भी समस्या है। सिम्टम की बात कर ले तो कैसा, वही रेड पेनफुल इची स्किन हो जाता है, है ना, ब्लिस्टर भी फॉर्म हो जाते हैं कभी कभी, और माइल्ड सनबर्न यहाँ पे लगभग तीन से पाँच दिन तक आपको देखने को मिल जाता है स्किन पे दिक्कत। अगर सीवियर है तो एडेमा, एरिथ्रेमा या पेन वगैरह भी हो सकता है। तो यहाँ पे दवाई आपका एंटी एंटी इन्फ्लामेटरी ले सकते हो, और जो पेन वगैरह है उसको दूर करने के लिए ले सकते हो, एस्प्रिन, इबुप्रोफेन ले सकते हो। मॉइस्चराइजर जिसमें एलोवेरा, ध्यान दीजिए एलोवेरा आपके सनबर्न, स्किन बर्न के लिए बहुत ही बेनिफिशियल और बहुत ही सूदिंग एजेंट होगा, ठीक है, तो उसको ले सकते हो। हमेशा पेशेंट को मॉइस्चराइज करने को बोलो, हमेशा पेशेंट को हाइड्रेट करने को बोलो, जो पानी वगैरह है उसको पीते रहे ताकि नमी बनी रहे, जूस वगैरह पीते रहे, मतलब लिक्विड डाइट हमेशा लेते रहे, जिससे क्या होता है नमी वगैरह स्किन पे बनी रहे। साथ ही साथ कोल्ड कंप्रेस वगैरह ले और सफिशिएंट नींद वगैरह ले। साथ ही साथ कोई ब्लिस्टर वगैरह पड़ गया तो उसको फोड़े ना या पॉप ना करें, स्क्रैच ना करें, स्किन को पील करने की आवश्यकता नहीं, मतलब स्किन जैसी है वैसी पड़ी रहने दे, धीरे धीरे वो दवा लेते हुए और डॉक्टर के दिखा करके ठीक हो जाएगी। ये तो सनबर्न हो गया। अब चलो ओरल हेल्थ। ओरल हेल्थ में मतलब मुंह में छाला हो गया, और मुंह में छाला का क्या सिम्टम होता है, डेंटल पेन की समस्या है। फिर डेंटल पेन के साथ साथ ये दोनों चीजें आपके जो मसूड़ों में सूजन वगैरह हो गई उसको दिखा देंगे तो आपका ये ओरल वाला भी खत्म हो जाएगा। चलो देखो ओरल हेल्थ की बात कर ले तो यहाँ पे सबसे कॉमन क्या है, मुंह में छाले। अब मुंह में छाले क्या होता है, जीभ पे भी हो जाता है, तालू पे भी हो जाता है, ऊपर भी हो जाता है। तो आपको कुछ खाने में, कुछ भी खट्टा खा रहे हो, गर्म खा रहे हो, इतना तेज पेन होता है ना, खाना नहीं खा पाते हो। तो जो माउथ अल्सर होता है ना, स्मॉल लेजन या स्मॉल घाव बन जाता है, घाव बन जाता है, चाहे वो मसूड़ों पे बन सकता है, है ना, चाहे वो जीभ पे बन सकता है, तालू पे बन सकता है। तो आपको कुछ भी खाने में पीने में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल होता है, है ना। कभी कभी क्या होता है, जीभ ही कट गया दांत से, कभी चिक कट गया, कभी एसिडिक फूड वगैरह खा लिए, सोर स्वीट खा लिए, तो उस दौरान भी आपको बहुत ज़्यादा पीड़ा होती है। और हॉट फूड हॉट ड्रिंक ले लिए तो इरिटेशन होगा, कोई शार्प ऑब्जेक्ट है उसके कारण से बहुत ज़्यादा हार्ड ब्रशिंग कर लिया, उसके कारण से तंबाकू चबा लिया, अलग अलग कारणों से आपका मुंह का छाला हो सकता है, या कोई तंबाकू या कोई ब्रश करते हुए, या अलग अलग कोई भी रीजन हो सकता है। और वहां पे क्या होता है, वायरस वगैरह का भी इन्फेक्शन हो सकता है, एज वेल एज छाला देखने को मिलता है, है ना। अब छाला तो भैया बहुत ज़्यादा खतरनाक है, बहुत ज़्यादा दिक्कत करता है, है ना। तो सिम्टम और क्या दवाई ले सकते हो और क्या आप एक्टिविटी कर सकते हो नॉन फार्माकोलॉजिकल में, उसको बात करेंगे। तो यहाँ पे क्या हुआ, स्मॉल पेनफुल ओवरऑल शार्प जो हमारे क्या होते हैं सेप्ड के अल्सर होते हैं जो कि माउथ के अंदर हो सकते हैं। कैसे दिखते हैं? रेड, वाइट या येलो टाइप दिखते हैं। इन केस ओरल जो थ्रश होता है इसमें ईस्ट इन्फेक्शन हो जाता है, क्रीमी वाइट बम्प हो जाते हैं टंग में, इनर चिक्स में, रेडनेस पेन होता है जब आप कुछ खाते हो, पीते हो, कुछ निगलते हो, कुछ बात बात करते हो, सांस लेते हो, तो उस समय बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत होती है। अगर दवा की बात कर लें तो ओटीसी ड्रग आप ले सकते हो, जैसे बेंजोकेन लोकल एनेस्थेटिक हो गया, वो आपका माउथ अल्सर में लगाने के लिए आता है। साथ ही साथ कह सकते हो कि हाइड्रोजन परऑक्साइड से आप मुंह को धुल सकते हो, माउथ रिंसेस लिस्ट्रीन से, क्लोरहेक्सिडीन से, विटामिन सप्लीमेंट से, ये सारी चीज़ें आप लेकर के माउथ के छाले को दूर कर सकते हो और माउथ वगैरह साफ कर सकते हो। अगर हम नॉन फार्माकोलॉजिक की बात कर लें तो बहुत ज़्यादा गर्म खाना नहीं खाना चाहिए, बहुत ज़्यादा स्पाइसी साल्टी नहीं खाना चाहिए, जो सिट्रस बेस्ड और हाई शुगर फूड है उनको भी खाना आपको अवॉइड करना चाहिए। साथ ही साथ तंबाकू या अल्कोहल या स्मोकिंग वगैरह भी बहुत ज़्यादा आपको नहीं करनी चाहिए, अवॉइड करनी चाहिए। यहाँ पे आपको साल्ट वाटर के साथ गार्गल करना चाहिए। जी हाँ, साल्ट वाटर के साथ गरारा करना चाहिए। आई आइस वगैरह भी आप खा सकते हो या अदर जो कोल्ड फूड है या ठंडा जूस वगैरह है उसको पी सकते हो। थिन पेस्ट, बेकिंग सोडा का थिन पेस्ट अप्लाई कर सकते हो या जो जेल वगैरह आता है उसको अप्लाई कर सकते हो और बीच बीच में पानी आपको पीते रहना है जिससे आपका कह सकते हो अल्सर वगैरह यहाँ पे सही हो जाए। तो ये तो हो गया अल्सर के बारे में। अब चलिए डेंटल पेन के बारे में बात करते हैं। तो दांत में बहुत ज़्यादा पेन हो गया, इन्फ्लामेशन हो गया, सूजन हो गया दांत के आसपास, या फिर टूथ दिखे का इन्फेक्शन हो गया, मसूड़ों के आसपास दिक्कत होती है, झंझनाहट होती है, ठंडा गर्म लगता है, तो वहाँ पे क्या होता है जब कोई हार्ड आप बाइट कर लो, कभी-कभी क्या होता है दांतों के बीच में कुछ फंस जाता है, कभी-कभी टेम्परेरी गम में इरिटेशन होता है, टूथ दिखे होता है, टूथ में फ्रैक्चर हो जाता है, कभी-कभी डैमेज फीलिंग की कंडीशन, कभी-कभी गम इन्फेक्टेड हो जाता है, कभी-कभी टूथ इरप्शन हो जाता है, कभी-कभी साइनस का इन्फेक्शन हो जाता है। तो इस अलग-अलग कंडीशन में क्या होता है, डेंटल पेन होता है और बहुत ज़्यादा पेन होता है। अब इस पेन का सिम्टम क्या है, इसका दवा फार्माकोलॉजिक नॉन फार्माकोलॉजिक इसको बता देंगे तो ये भी खत्म हो जाएगा। तो आपका जैसे शार्प कांस्टेंट पेन होगा, स्वेलिंग होगा, और यहाँ पे कभी-कभी क्या होता है बैड ओडर होता है माउथ से, हेडेक वाली समस्या देखने को मिलती है। अगर दवा की बात कर ले ओटीसी मेडिकेशन जैसे एस्पिरिन हो गया, इबुप्रोफेन, नेप्रोक्सेन, एस्टामिनोफेन, ये सब आपको दवा दिया जाता है। साथ ही साथ अगर बात करते हैं कंडीशन इंप्रूव नहीं है, दो दिन से ज़्यादा है, तो पेशेंट को डॉक्टर से हमेशा कंसल्ट करना चाहिए। अगर हम नॉन फार्माकोलॉजी की बात कर लें तो गर्म पानी से आपको यहाँ पे नमक पानी गर्म पानी से गलाला करना चाहिए, हाइड्रोजन परऑक्साइड से रिंस करना चाहिए, कोल्ड कंप्रेस से, फिर सॉफ्ट फूड खाना चाहिए, स्वीट बहुत ज़्यादा मीठा, बहुत ज़्यादा हॉट कोल्ड भी फूड आपको अवॉइड करना चाहिए जब दांत में दिक्कत है, क्योंकि पेन होगा, झंझनाहट होगा। जो क्लोव ऑयल होता है यानी कि लौंग का तेल, वो बहुत ज़्यादा नेचुरल एंटीसेप्टिक और तुरंत आपका ठीक कर देगा, पेन वगैरह ठीक कर देगा। गार्लिक क्लोव का पेस्ट है उसको अप्लाई कीजिए जहाँ पे भी दर्द हो रहा है, तो वो चीज़ें आपके लिए हेल्प करेगी और वो कह सकते हो आपकी समस्या को निजात दिलाएगी। सो, ये थे आपके अलग अलग कंडीशन जिसमें हमने क्या एडवाइस आप दे सकते हो फार्माकोलॉजिक नॉन फार्माकोलॉजिक उसके बारे में बताया। यानी आपका पार्ट नंबर थ्री था जिसमें हमने ये सभी डिजीज के बारे में सभी माइनर एलिमेंट के बारे में बता दिया। अब हम यहाँ कह सकते हो पार्ट नंबर वन भी देख लीजिएगा, पार्ट नंबर टू में जो पढ़ाया था वो वीडियो सेक्शन में जाके देख लेना, सारा डाउट क्लियर कर लेना, सारे पार्ट से आपको क्वेश्चन जो बनेंगे है ना उसको आप कर लेना, चाहे फाइनल एग्जाम की बात कर लें, exitexam की बात कर लें, यहीं से भी क्वेश्चन आएंगे। इससे पहले कि जो सातों चैप्टर है उसको देख लीजिएगा। अब आठवां चैप्टर भी आज खत्म हो गया। अब हम चैप्टर नंबर नौ में मिलेंगे जो कि कम्युनिटी फार्मेसी एंड मैनेजमेंट का लास्ट चैप्टर है डियर आपका, तो वहां पे हम मिलने वाले हैं। पढ़ाई करते रहिएगा, सारे जितने भी पार्ट हैं उसको विजिट कर लीजिएगा, बुक वगैरह रिफर कीजिएगा। Thank you so much, all the very best.